दोस्तों, हमारे शरीर का पूरा भार पैरों पर ही होता है। दिन से लेकर रात तक हर काम के लिए इस भागम भाग भरी ज़िंदगी में पैरों की भूमिका को सबसे अहम कहा जा सकता है। ऐसे में जब पैर ही साथ ना निभाएं और दर्द से परेशान करने लगे तो ज़िंदगी जैसे ठप सी पड़ जाती है। ठंड के मौसम में ये समस्या और अधिक बढ़ जाती है। गठिया या अंदरूनी चोट के कारण भी पैरों में दर्द हो सकता है। ऐसे दर्द को कम करने के लिए आप कुछ घरेलू उपाय आजमा सकते हैं जिनसे आपको दर्द से छुटकारा मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में जानेंगे दो से तीन तरीके जिससे आपके पैरों का दर्द आसानी से चला जाएगा। सबसे पहला जो तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है निर्गुंडी के पत्ते का। आयुर्वेद में निर्गुंडी को कई तरह की दवाएं बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस पौधे के पत्तों का लेप लगाते हैं तो दर्द से छुटकारा मिलता है। पैरों में सूजन और साइटिका के दर्द में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लिए निर्गुंडी के पत्तों को सरसों के गरम तेल में भिगो लें। अब इसमें नमक मिला लें। इसमें कपड़े से बांधकर दर्द वाली जगह पर लगाएं। आप देखोगे कि दर्द से बहुत जल्दी आपको राहत मिलेगी। तो दूसरा तरीका है जिसमें आपको इस्तेमाल करना है हल्दी का, क्योंकि आसानी से अगर आप शहरी इलाके में रहते हैं तो आपको निर्गुंडी के पत्ते मिलना बहुत कठिन हो जाता है। तो आप क्या कर सकते हैं, ऑल्टरनेटली हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। आप सभी को पता है कि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि नसों में हो रहे दर्द से राहत पहुंचाने का काम करते हैं। हल्दी पाउडर के साथ ही साथ इसके तेल में भी एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि पैरों के दर्द को कम करने में मदद करता है। हल्दी पाउडर को पानी में मिक्स करके आपको पेस्ट बना लेना होगा और इसे दर्द वाली जगह पर हल्दी का पूरा अच्छी तरीके से लेप लगाकर फिर कपड़े से बांध लेना, इससे भी आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। तो तीसरा तरीका है जिसमें इस्तेमाल करना है नीलगिरी के तेल का, जो कि आसानी से आपको बाजार से मिल जाएगा। पैरों की नसों में हो रहे दर्द से राहत देने में नीलगिरी का तेल काफ़ी लाभकारी होता है। आप इस तेल को किसी दूसरे तेल के साथ मिलाकर भी दर्द से प्रभावित जगह पर मालिश कर सकते हैं, आपको बहुत जल्दी आराम महसूस होगा।